क्या आपने कभी इस बारे में सोचा है कि जब आप चलते हो तो आपका हाथ भी ऑटोमेटिकली क्यों मूवमेंट करने लगता है? जब आप बात करते हो तो आप बात करते करते दूसरे काम भी कैसे कर लेते हो? इन हर चीजों के लिए हमारे दिमाग का एक पार्ट का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है, जिसे समझाना बहुत ज्यादा कठिन है। लेकिन आज मैंने ये निर्णय लिया है कि मैं आपको ये बात आसान से आसान भाषा में समझाने का प्रयास करूंगा। पता नहीं ऐसा हो पाएगा कि नहीं, पर अगर सच में मैं आपको ये बात समझाने में कामयाब हो पाया तो आप ये वीडियो लाइक करके और कमेंट करके ये बात मुझे जरूर बताना। देखिए, दिमाग का वो पार्ट जो हमारे चलने और कॉग्निटिव फंक्शन में बहुत ज्यादा मदद करता है, उसका नाम है basal_ganglia और ये मौजूद होता है बिल्कुल हमारे Brain के सेरिब्रम के बेस में। यानी जब हम अपने Brain के अंदर जाएंगे सब कॉर्टिकल रीजन में, तो जहां पर ये सेरिब्रम खत्म होने वाला होता है उसके बेस में मौजूद होता है ये basal_ganglia. कुछ नहीं बल्कि हमारे Brain में ग्रुप ऑफ ग्रे मैटर का मास होता है जो कि आपस में इंटरकनेक्टेड रहते हैं। और ये basal_ganglia कुल पांच चीजों से मिलकर बना हुआ होता है। कॉर्डेट न्यूक्लियस, ग्लोबस पैलिडस जो कि इंटरनल और एक्सटर्नल में दो बटा रहता है, प्यूटामेन, सबथैलेमिक न्यूक्लियस और सबस्टेंसिया नाइग्रा। एक बार थ्री डी में भी आप इनके लोकेशन को देख लीजिए, क्योंकि जब आप इनके लोकेशन को समझ पाओगे तभी आप ये भी समझ पाओगे कि ये हमें चलने में और बाकी के मूवमेंट में कैसे मदद करता है। मुझे पता है कि आपको ये बात समझने में बहुत दिक्कत होगी अगर आप नए हैं तो, लेकिन आप बस इन सब की लोकेशन को ध्यान से समझ लीजिए। देखिए, हम अपने शरीर से जो भी मूवमेंट कर पाते हैं वह सब होता है हमारे Brain के इस मोटर कॉर्टेक्स की वजह से, क्योंकि Brain यहीं से इम्पल्स भेजता है मूवमेंट के लिए। हमारे Brain में जो भी इम्पल्स भेजे जाते हैं वह न्यूरोट्रांसमीटर के थ्रू भेजे जाते हैं जो कि न्यूरॉन के ही अंदर होते हैं। न्यूरॉन हमारे Brain के सेल्स होते हैं और हमारे न्यूरॉन में हमें जानना है एक्साइटेटरी और इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर के बारे में। एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर को जो एक्साइट करने के लिए या समझने के लिए इसे ऐसे जानिए, ये टर्न ऑन करने के लिए रिलीज होता है, जैसे ग्लूटामेट, और इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होता है टर्न ऑफ यानी शांत करने के लिए, जैसे गाबा न्यूरोट्रांसमीटर। जब भी Brain को मूवमेंट करने के लिए इम्पल्स भेजना होता है तो Brain इन इम्पल्स को भेजेगा कैसे, इस बात को मैनेज करने का काम करता है हमारा basal_ganglia. सबसे पहले मोटर कॉर्टेक्स से प्यूटामेन की तरफ एक्साइटेटरी ग्लूटामेट न्यूरोट्रांसमीटर सिग्नल लेकर आते हैं और यहाँ से प्यूटामेन इनहिबिटरी गाबा न्यूरोट्रांसमीटर से सिग्नल भेजता है ग्लोबस पैलिडस इंटरनस को। यहाँ से यही इनहिबिटर सिग्नल जाता है सबस्टेंसिया नाइग्रा की तरफ। उसके बाद फिर से ये substantia nigra inhibitory signal send करता है थैलेमस को और फिर यहाँ से ये थैलेमस एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर के जरिए सिग्नल भेजता है हमारे मोटर कॉर्टेक्स और फिर मोटर कॉर्टेक्स शरीर में मूवमेंट के लिए इम्पल्स भेजना शुरू करता है, जैसे हमारे पैरों की मूवमेंट, हाथ का हिलना जैसी चीजों को। ये वाला जो पूरा पाथ बना है न्यूरोट्रांसमीटर के सिग्नल का, इस पाथ का नाम है डायरेक्ट पाथवे। मोटर कॉर्टेक्स को एक्साइट करने के लिए या मोटर कॉर्टेक्स को ऑन करने के लिए। अब हमारे दिमाग में मोटर कॉर्टेक्स को ऑफ करने के लिए भी एक पाथवे पहले से ही बना हुआ है जिसे इनडायरेक्ट पाथवे कहते हैं। तभी तो हम अपने मूवमेंट को कंट्रोल कर पाएंगे। देखिए इनडायरेक्ट पाथवे में क्या होता है कि इस मोटर कॉर्टेक्स एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर से सिग्नल भेजता है प्यूटामेन को। प्यूटामेन इस सिग्नल को इनहिबिटरी सिग्नल के फॉर्म में ग्लोबस पैलिडस एक्सटर्नस को, फिर यहाँ से सिग्नल जाता है इस सब थैलेमिक न्यूक्लियस के तरफ गाबा न्यूरोट्रांसमीटर के थ्रू। अब यहाँ से सिग्नल फिर जाता है सबस्टेंशिया नाइग्रा की तरफ और ये यहाँ से सिग्नल भेज देता है थैलेमस को, और थैलेमस अब सिग्नल को भेज देता है मोटर कॉर्टेक्स को टर्न ऑफ करने के लिए, यानी कि शांत होने के लिए। इस तरीके से हमारा brain मोटर कॉर्टेक्स के थ्रू हमारे शरीर के मूवमेंट को कंट्रोल करता है और इसका मैनेजमेंट हमारा बेजल गैंग्लिया करता है, जिसमें थैलेमस बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या आपको ये वीडियो समझ में आया है? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना।